Hello friends, welcome on my YouTube channel आज मैं अपने Glamour X-Tec का बैटरी निकाल लिया हूँ आप देख सकते हैं इसमें कोई बैटरी इंक्लूड नहीं है क्योंकि मैं अपने बैटरी को आज बीना बैटरी स्टाट करने जारू यह रहा एक साइड का ओरिजनल बैटरी जो की बैटरी के साथ में देता है अगर इन फ्यूचर मेरा बैटरी डेड हो जाता है तो बैटरी के स्टार्ट हो पाएगा या नहीं विदाउट बैटरी वही चेक करने वाला हूँ आज में यह देख सकते हैं बाइक का एगनिस्यन ओन है और बाइक पर कोई लाइट नहीं सू कर रहे क्योंकि बैटरी निकला हुए अभी मैं इसे किक से स्टार्ट करता हूँ और दिखाता हूँ आपको स्टार्ट होता है या नहीं होता है कि एक बार में नहीं हुआ अब दूसरे बार में देखते हैं बाइक फाइनली स्टार्ट हो चुका है मेरा बाइक यह देखिए पूरा लाइट प्रोकर वर्क कर रहा है इंडिकेटर में आपको दिखा दो हैड़ लाइट हाइव लो विम पूरा वर्क कर रहा है टाइम का सिफ रिस हुए क्योंकि बैटरी नहीं है तो टाइम गलत दिखाएगा और ट्रिप मैंने रिसेट मां रखा है त्रिप ए देख सकते हैं ट्रिप वन ट्रिप बी दोनों रिसेट है ब्लुटूथ का एवरेज किलोमेटर इकनोमी बस 2932 किलोमेटर चला है और बाइक 6 मन्त हो चुका है और आपको हेड़ लाइट दिख लगड़ा है भाई और मैं पीछे से आपको रिखा दूँ कि मैंने आए यह मैंने लिफ्टी ड्राइव लिखवाया है और इधर देख सकते हैं आप यह बाइक का नंबर और यह इंडिकेटर और इधर मैंने आई लफ्ट रेवर लिपार रख है और यह आप देख सकते हैं मैंने बाइक का जो कि मैं अभी 4000 किलोमीटर पर चेंज करवाने वाला हूं और यह बाइक अब देख सकते हैं विल्कुल ठोल कर रखा हूं क्योंकि मैंने साफ किया हुए थार्ज तो वही पूरा फोल रखता हूं इसे ओफ कर देता हूं अब देखिएगा आफ किया फिर से यहां करने पर कुछ नहीं होगा क्योंकि बैटरी इसका निकला हुआ है तो अब इधर आकर आपको एक और चीज़ दिखाता हूं यह देख लिजी यहां का बैटरी मैंने निकाल रखा और चैन कौवर निकाल रखा है क्योंकि इसका चैन कौवर का क्वालिटी बहुत घटि जिसके वज़ा से की चर में हमेशा गंदा हो जाता है इसलिए मैंने उसको निकाल दिया और आप इधर से देख सकते हैं यह नीचे नीचे पूरा मैंने साफ कर रखा है बाई बिलकुल भी गंदा नहीं दिखेगा बाइक में मेरा कौली साफ किया था मैशन को तो आपको वी subscribe कर रखे हैं तो thank you भाई चलिए मिलते हैं next video में